हेलो दोस्तों, welcome to result Guru channel. तो आज हम यहाँ पे बात करेंगे KVS सिलेक्शन प्रोसेस की। क्या है KVS सिलेक्शन प्रोसेस, कौन जिन जिन बच्चों ने रिटन एग्जाम दिया है उनके लिए इंटरव्यू क्यों है इतना ज़रूरी, कैसे करें इंटरव्यू को क्रैक, और क्या है ये Demo Teaching. चलो आज बात कर लेते हैं KVS सिलेक्शन प्रोसेस की। अगर बात करें सबसे पहले KVS सिलेक्शन प्रोसेस का, तो यहाँ पे तीन स्टेप है KVS को क्या करने के लिए। आपको KVS में नौकरी पाने के लिए, चाहे वो टीजीटी हो, चाहे पीजीटी हो, टीचिंग पोस्ट हो कोई भी, और नॉन टीचिंग पोस्ट हो, उसके लिए यहाँ पे तीन स्टेप्स हैं। सबसे पहले स्टेप की बात करेंगे रिटन टेस्ट, जो आपका हो चुका है और सब बच्चे दे चुके हैं ये रिटन टेस्ट। इस रिटन टेस्ट में आपने 180 क्वेश्चन 180 मार्क्स के 180 मिनट में क्रैक किए होंगे, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे Demo Teaching की कि क्या है ये Demo Teaching, कैसे आप जाके इंटरव्यू जो पैनल बैठा होगा आप उसको कैसे इंप्रेस कर सकते हैं अपने इस स्किल के साथ। तीसरी बात करेंगे हम इंटरव्यू की कि क्या-क्या स्टेप, क्या-क्या कौन-कौन से टिप्स हैं जो बहुत जरूरी होंगे किसके लिए, आप लोगों के लिए इंटरव्यू देने के लिए। तो यहां पे अगर हम बात करें सबसे पहले तो रिटन टेस्ट, रिटन टेस्ट ये एक नया प्रोसेस है, इसी बार से ही लॉन्च हुआ है KVS में रिटन टेस्ट। और ये जो Demo Teaching प्लस इंटरव्यू है, Demo Teaching प्लस इंटरव्यू है, सबसे पहले हम बात करेंगे इसके वेटेज की, कितना वेटेज रहा है इसका। तो यहां पे बहुत चर्चा में चल रहा है ये 30 और 70 का रेशियो। सबसे पहले बात करें रिटन टेस्ट की, तो जो आपने एग्जाम दिया था रिटन टेस्ट में, उसका जो वेटेज है वो कितना है, 30% है। और वही जो अदर चीजें हैं दोनों डेमो प्लस इंटरव्यू, अगर हम इसकी बात करें तो ये दोनों कितने आ, कितना परसेंट वेटेज कंटेन कर रहे हैं, तो 30% इन दोनों का वेटेज है, मतलब 50% Demo Teaching का एंड 15% ही इंटरव्यू का। तो रिटन टेस्ट जो है आपका 70% मार्क्स, अगर आप सपोज एक हस-, 180 नंबर का आपका पेपर था, 180 नंबर में से आपके जितने भी नंबर आए हों, चाहे वो 160 नंबर आए हों, चाहे वो 150 नंबर आए हों, इनका 70% लिया जाएगा किसमें, रिटन एग्जाम में। फिर उसके बाद आपका 60 नंबर का ये दोनों चीजें हैं, 60 मार्क्स की आपकी Demo Teaching है और इंटरव्यू है, इसका कितना परसेंट लिया जाएगा, 30% लिया जाएगा। उन दोनों को मिला के मेरिट निकाली जाएगी, ठीक है। तो इसीलिए इसको 30 और 70, 70 is to 30 का रेशो बोला जा रहा है। तो सबसे पहले अगर रिटन एग्जाम की बात करें तो रिटन एग्जाम में 180 क्वेश्चन थे, 180 मिनट में आपने किए होंगे, और ये टोटल कितने मार्क्स का था, 180 मार्क्स का था। अब आपके कितने भी नंबर आए, सपोज आपके 160 नंबर आए 180 में से, तो इसके 70% आपका क्या होगा, ये वाला पार्ट लिया जाएगा किसका, रिटन एग्जाम का, मेरिट बनाने के लिए, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें सेकंड Demo Teaching की, तो Demo Teaching सेकंड राउंड है किसका, KVS सिलेक्शन प्रोसेस का। वैसे तो अब आपको जो जो बच्चों का एग्जाम कट ऑफ जब निकलेगी, जब एग्जाम हो हो गया है अब एग्जाम, अब जब कट ऑफ निकलेगी तो जो बच्चों के कॉल आएंगे, जिन बच्चों को कॉल आएगा या आ, किसके लिए, इंटरव्यू के लिए, तो सबसे पहले जाके उनके उनके लिए क्या होगा, इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू में क्या पूछा जाएगा, इंटरव्यू में सबसे पहले आपका इंट्रोडक्शन पूछा जाएगा। इंट्रोडक्शन देने के बाद आप क्या करेंगे, अपना इंट्रोडक्शन देंगे, पहले ही वेल प्रिपेयर्ड हैं आप, किसके लिए, इंटरव्यू के लिए। इंटरव्यू में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आपको अपना जो इंट्रोडक्शन है, सबसे पहले हम बात ही कर लेते हैं किसकी, इंटरव्यू की। इंटरव्यू में सबसे पहला प्रोसेस है आपका इंट्रोडक्शन। आप पहले से ही अपना इंट्रोडक्शन प्रिपेयर करेंगे, आप बोलेंगे I am this and this, I belong to, I belong from here, I done my graduation in this and this. जिसमें भी जिसने जो कुछ किया होगा आप अपना इंट्रोडक्शन देंगे, उसमें आप अपनी हॉबीज बताएंगे, कुछ स्ट्रेंथ बताएंगे, कुछ वीकनेस बताएंगे। उसके बाद जब उसके बाद आपसे वो पैनल बैठा होगा, पूरा का पूरा पैनल बैठा होगा, और वो पैनल भी किस कौन से डिपार्टमेंट से होगा, KVS डिपार्टमेंट से होगा, लेकिन वो थोड़ी हायर पोजीशन से होते हैं। वो जो पैनल में लोग बैठे होते हैं वो आपसे क्वेश्चंस क्वेश्चनिंग करेंगे, वो आपको कुछ सिचुएशंस देंगे। क्या देंगे उस इंटरव्यू के अंदर, ऐसा भी हो सकता है आपको कुछ सिचुएशंस मिले कि आप क्लासरूम के अंदर कैसे चीजों को हैंडल करेंगे। सपोज बच्चे लड़ रहे हैं, दो बच्चे आपस में लड़ रहे हैं, तो आप क्या कैसे उनको क्या उनको गाइडेंस दोगे या उनके साथ उस सिचुएशन, उस टाइम पे उस सिचुएशन को कैसे हैंडल करोगे। तो ये सारी कुछ सिचुएशनल चीजें हैं जो आपसे इंटरव्यूअर पूछ सकता है और आपको बता बोलना पड़ेगा उस टाइम पे कि आप उस सिचुएशन पे कैसे क्या करेंगे, कैसे अपना आंसर करोगे उस सिचुएशन को, ठीक है। नेक्स्ट थिंग, इस इस इंटरव्यू का इस इंटरव्यू का इस इंटरव्यू में पहले तो इंट्रोडक्शन होगा, दूसरा कुछ सिचुएशनल चीजें आपसे पूछ सकते हैं, तीसरा थोड़ा सब्जेक्टिव हो सकता है। अगर आप सपोज आप टीजीटी English के लिए गए हैं, टीजीटी Math के लिए गए हैं या साइंस के लिए गए हैं, तो कुछ सब्जेक्टिव भी हो सकता है क्योंकि वहां पे टीचर सब्जेक्ट का भी होगा, तो वो आपसे कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी पूछ सकता है। तो आपको उसके लिए भी प्रिपेयर रहना है, मतलब आपको अपना सब्जेक्ट नॉलेज तो बिल्कुल नहीं भूलनी है, उसके साथ साथ ये चीजें कुछ एडिशनल आपको ऐड करनी है कि आप कौन, आपसे ये पूछा जा सकता है कि आप अपनी क्लास में, सपोज साइंस की क्लास है, अगर आपको एक साइंस की क्लास का लेक्चर देना है और साइंस की क्लास में आपको डाइजेस्टिव सिस्टम इंट्रोड्यूस करना है अपनी क्लास में, तो आप कौन सा मेथड यूज करोगे। तो यहां पे आपके कुछ स्किल्स, कुछ मेथड्स को क्या करेंगे, जज करेंगे, जिस बेसिस पे आपका क्या होगा, सिलेक्शन होगा। तो इंटरव्यू बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है किसके अंदर, KVS के अंदर। अब बात कर लेते हैं ये जो इंटरव्यू है ये कितने मार्क्स का है, थर्टी मार्क्स का है, क्योंकि इसका वेटेज कितना है, फिफ्टीन परसेंट है, ये थर्टी मार्क्स का है। जितने थर्टी मार्क्स का आपका इंटरव्यू है और थर्टी मार्क्स का ही आपका क्या है, Demo Teaching है। अब ये Demo Teaching क्या है, Demo Teaching सभी सभी के लिए है, पीआरटी वालों के लिए भी है, टीजीटी वालों के लिए भी है, पीजीटी वालों के लिए भी है और नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए भी है।
जो कैंडिडेट एग्जाम क्वालिफाई कर लेते, कर लेंगे उनको इस Demo Teaching के लिए कॉल आएगा। उसके बाद Demo Teaching में आपकी क्या देखी जाएगी, टीचिंग एबिलिटीज और स्किल्स को देखा जाएगा कि कैसे आप अपने लेक्चर को क्लास के अंदर इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। सबसे पहले क्या करेंगे आप, आप सबसे पहले बच्चे की प्रीवियस नॉलेज चेक करेंगे। सपोज अगर आप डाइजेशन पढ़ाने जा रहे हैं और बहुत छोटे बच्चे को डाइजेशन पढ़ा रहे हैं तो आप उसको बताएंगे कि ये जो फूड है ये हमें कहाँ से मिल रहा है। सभी लोग जानते होंगे कि ये जो खाना है हमें वो फार्मर्स देते हैं, वो हम क्रॉप से लेते हैं। ये बच्चों की नॉलेज है, ये प्रीवियस नॉलेज टेस्टिंग करोगे और उनको ट्रैक पे लाओगे तब आप अपना टॉपिक इंट्रोड्यूस करोगे क्लास के अंदर। अब आप क्या करोगे, उनको एक बहुत ही अच्छे से डायग्राम के साथ एक्सप्लेन करके बताओगे कि माउथ कहाँ है, ईसोफेगस कहाँ है, स्टमक कहाँ है, इंटेस्टाइन कहाँ है, ताकि बच्चा विजुअलाइज कर सके चीजों को। वाइड, वाइडली विजुअलाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट है किसी कंसेप्ट को समझने के लिए। तो यहां पे आपकी टीचिंग एबिलिटीज और स्किल को जज किया जाएगा जैसे आप डेमो दोगे। तो यहां पे भी डेमो भी थर्टी मार्क्स, थर्टी मार्क्स का आपका Demo Teaching होगा। इंटरव्यू थर्टी मार्क्स का होगा, थर्टी मार्क्स का आपका Demo Teaching होगा। क्लियर है इतनी बात? तो यहां पे सिक्सटी मार्क्स में से आपको जितने भी मार्क्स मिलेंगे उसका थर्टी परसेंट आपके मेरिट में क्या होगा, ऐड होगा। ठीक है, इतनी बात आपको क्लियर है? इतनी चीज आपको क्लियर हो गई कि जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी वो किस किस से बनेगी। एक तो रिटन एग्जाम से बनेगी, रिटन एग्जाम से बनेगी, plus demo teaching, Demo Teaching और एंड इंटरव्यू से बनेगी। ठीक है, तो जितने रिटन एग्जाम में आपके मार्क्स आएंगे वो सेवेंटी परसेंट वेटेज लेगा और जितने आपका इसमें से मार्क्स आएंगे उसका थर्टी परसेंट वेटेज, दोनों को ऐड करके आपका क्या बनेगा, मेरिट लिस्ट बनेगा और तब पता चलेगा कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है। तो आपको ये चीजें बिल्कुल क्लियर होगी होंगी कि क्या है Demo Teaching, क्या है इंटरव्यू, इंटरव्यू में कैसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं और क्या है ये सेवेंटी थर्टी का रेशो। बच्चे इसको लेके बहुत ज्यादा कंफ्यूज है कि क्या हमारे पूरे एग्जाम में मतलब कि सिर्फ सेवेंटी परसेंट पोर्शन इसका लेंगे, बेटा जो मार्क्स आप ऑब्टेन्ड करेंगे उसका सेवेंटी परसेंट लेंगे। बार बार बच्चे पूछ रहे थे मैम ये सेवेंटी थर्टी का रेशो क्या है, तो उसके लिए ही आज ये इवेंट करना पड़ा हमें कि सेवेंटी परसेंट का मतलब है कि जितने मार्क्स आप ऑब्टेन कर रहे हो उसका सेवेंटी परसेंट और यहां पे सिक्सटी मार्क्स में से आपने जितने मार्क्स ऑब्टेन किए उसका थर्टी परसेंट, दोनों को मिला के मेरिट निकाली जाएगी और उसके बाद पता चलेगा कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है। हम आपको और टिप्स देते रहेंगे किसके बारे में, इंटरव्यू के बारे में और Demo Teaching के बारे में। आप हमारे साथ जुड़े रहे और सब्सक्राइब करना ना भूलें Result Guru. Thank you.